Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम हमारे चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे, थ्योरी पार्ट पर। तो टॉपिक क्या है? The Mughal Empire in the seventeenth century and after. तो अब हम यहां पे क्या करें, देखो कंक्लूसिव टॉपिक है, मतलब आपको एक कंक्लूजन पे ले जाके खड़ा करेगा। फैक्ट्स जो अभी तक पढ़ते आए हो आप, आगे चैप्टर में हमने बहुत सारे फैक्ट्स, बहुत सारे नाम, सारी चीजें पढ़ी थी, तो वो फैक्ट, वो नाम, उन सारी चीजों से अलग एक नई चीज आपको देखने को मिलेगी, जानने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी, क्या जानने को मिलेगी? तो आपको यहां पे इंटरप्रिटेशन निकालना होगी। इंटरप्रिटेशन निकालना होगी मतलब क्या कि यहां पे आपको इंटरप्रिटेशन ऐसी निकालना होगी कि अच्छा ये था Mughal Empire में, तो हम Seventeenth Century एंड आफ्टर, मतलब जो लेटर मुगल्स आए, ठीक है, औरंगजेब के बाद की कहानी क्या रही थोड़ी सी, तो औरंगजेब के बाद में जैसे मैंने आपको बताया बहादुर शाह पावर में आता है, ठीक है, बहादुर शाह पावर में आने के बाद में क्या क्या करता है, उसके एम्पायर में कैसी चीजें चल रही थी, वो सब कुछ नहीं पढ़ेंगे, लेकिन आपको एनालिसिस ड्रॉ करना है कि Mughal Empire बाद में कैसा चला, ठीक है, और Seventeenth Century में आप ये भी ले सकते हो कि औरंगजेब के टाइम पीरियड में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, तो वो सारी चीजें कहानी आपको समअप करना होगी यहां पे। फाइन, देखिए तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव एंड मिलिट्री एफिशिएंसी, अब इस चीज को आप नकार नहीं सकते हो कि Mughal Empire में एक एडमिनिस्ट्रेटिव एक मिलिट्री एफिशिएंसी तो थी, मतलब उन्होंने ऐसा एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप लगाया था, उनका जो प्रशासन का तरीका था, ठीक है, तो उन्होंने पूरा सब कुछ मनसबदारी सिस्टम, जब्त सिस्टम, एडमिनिस्ट्रेशन स्मूथ चल रहा था, मानते हो। मिलिट्री एफिशिएंसी थी, अलग अलग पोस्ट बना दी, सूबेदार टाइप से, बख्शी टाइप से, ठीक है, फौजदार होते थे, कोतवाल होते थे, ये सभी लोग कहीं ना कहीं एम्पायर की एक तरह से पिलर थे, मजबूत थे, सारी चीजें थी। अब जब मिलिट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी थी तो प्रॉस्पेरिटी आना भी तय है, मतलब संपन्नता, समृद्धि ये भी होगी वहां पे, ठीक है, खूब पैसा भी होगा। Mughal Empire एक तरह से कह सकते हैं फ्लरिशिंग एम्पायर रहा होगा और था ये। अब आप बोलोगे आपको कैसे पता है, तो रिकॉर्ड्स ये बताते हैं। अब आप बोलोगे हमारे देश के लोग हमारे देश की तो बड़ाई करेंगे ही नहीं, उसके अलावा जो फॉरेन ट्रैवलर्स आए थे, जो बाहर से लोग आए थे, उन लोगों ने भी देखा और बोला कि भैया बहुत पैसा है Mughal Empire में, ठीक है। तो इस तरह से आप इस चीज को नकार नहीं सकते हो कि एडमिनिस्ट्रेटिव और मिलिट्री एफिशिएंसी के कारण इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, कल्चरल प्रॉस्पेरिटी, सारी चीजें हो रही थी, खूब डेवलपमेंट भी हो, अलग अलग बिल्डिंग्स बना दी उन्होंने, ठीक है, बहुत सारी बिल्डिंग्स बना दी, सब कुछ करवा दिया। अब देखो क्या है, तो अब सवाल ये आता है कि चलो सर मान लिया सब कुछ, लेकिन रियलिटी क्या थी अब आप बताओ। तो चलो रियलिटी को थोड़ा डिस्कस करते हैं कि वो प्रॉस्पेरिटी कितनी रियल थी, समृद्धि जो दिख रही थी बाहर से वो अंदर से कितनी ठोस थी। तो क्या होता है कि जो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स आए, अब आप बोलोगे उस समय पे फ्लाइट नहीं चलती थी, फ्लाइट नहीं चलती थी, सी रूट के थ्रू इंटरनेशनल ट्रैवलर्स आए, ठीक है। इंटरनेशनल ट्रैवलर क्या हो गया, कोई भूटान से भी आया तो वो भी इंटरनेशनल ट्रैवलर है, आज भी होता है, उस समय पे भी माना जाता था, मतलब कि international traveller in the sense कि जो फॉरेनर्स आए, जो आउटसाइडर्स आए, उन्होंने Mughal Empire को कैसे ऑब्जर्व किया, उन्होंने क्या देखा Mughal Empire में, वो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स की कहानी बताएंगे।
तो यहाँ पे इंटरनेशनल ट्रैवलर्स में जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं तो कैप्टन हॉकिंस, कैप्टन रो, ठीक है, ये लोग आए जैसे ब्रिटेन, पोर्टुगल वगैरह से आए थे। तो इन लोगों के आने के बाद में क्या है, इन लोगों ने जब वहाँ से ये यहाँ आए तो यहाँ आकर कुछ ना कुछ तो ऑब्जर्व किया होगा, कुछ ना कुछ तो इनकी इंटरप्रिटेशंस निकाली होगी इन्होंने भी कि इन्हें क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, ठीक है, कुछ नई चीज देखने को मिली, नहीं देखने को मिली, वो सब कुछ हुआ होगा, बोलो हाँ, ठीक है। तो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स जो आए, they described it as a fable land of wealth. It मतलब इंडिया, हमारे देश को, Mughal Empire को उन्होंने फेबल लैंड ऑफ वेल्थ बताया, मतलब कि एक ऐसी, मतलब क्योंकि एक्सप्लोर ओपन नहीं था ना हमारी जमीन यूरोपियंस के लिए, तो क्या है एक तरह से खजाना हो गया वो। उन्होंने बोला इतना पैसा, इतना पैसा है यहाँ पे। They described India, they described Mughal Empire as the fable land of wealth. Wealth का इन्होंने एक फेबल लैंड बताया उसे, ठीक। क्या होता है फिर, तो but these, but these same visitors were also appalled to the state of poverty. समझना, उन्होंने बोला पैसा बहुत है, लेकिन क्या होता है कि स्टेट ऑफ पॉवर्टी, मतलब यहाँ पे जो गरीबी थी उसे देख के वो, अ, एक तरह से चकित भी हो गए कि गरीबी भी बहुत थी। They, state of poverty that existed side by side with the greatest opulence, ठीक है, ऑप्युलेंस मतलब क्या होता है कि समृद्धि, प्रॉस्पेरिटी का एक सिनोनिम हो गया ये। तो यहाँ पे क्या है, आपको बहुत ज्यादा समृद्धि देखने को मिलेगी, दिख रही थी वो जो फॉरेन इंटरनेशनल ट्रेवलर्स आए उन्हें बहुत ज्यादा पैसा दिखा, लेकिन उस पैसे के साथ साथ में क्या होता है, उन्होंने ये भी बोला कि गरीबी भी बहुत है। तो मतलब जैसे आज आप देखते हो क्या कि आज शहरों का हाल कुछ वैसा ही है, आपको इतनी ऊँची स्काई, मतलब आसमान को छूती हुई बिल्डिंग्स दिखेगी, लेकिन वहीं पे बाजू में झुग्गियाँ भी दिखेगी जहाँ पे बहुत गरीबी है। तो सारी चीजें, ठीक है, मतलब जो डिवाइड है, जो गैप है वो बहुत ज्यादा है। और वही चीज इंटरनेशनल ट्रैवलर्स ने ऑब्जर्व करी कि नो डाउट ये जो बोल रहे हैं आप प्रॉस्पेरिटी, तो प्रॉस्पेरिटी तो थी, पैसा तो बहुत था देश में, बहुत ज्यादा पैसा था, इतना डेवलपमेंट हुआ, ठीक है। अब जैसे एक चीज ये भी बताई गई कि जब ताजमहल बन रहा था तो ताजमहल में कितना पैसा लगा होगा, सफेद संगमरमर लगा, सारी चीजें हुई है, लेकिन उस ताजमहल के बन-, बनने के समय शाहजहां के टाइम पीरियड में जब ताजमहल बन रहा था उसी समय नॉर्थ इंडिया में क्या हो रहा था, उसी समय नॉर्थ इंडिया में फेमाइन भी आई थी जिससे बहुत सारे लोगों की डेथ भी हुई थी। तो ये बताता है डिवाइड कि पैसा था तभी ताजमहल बन रहा था, लेकिन लोग भूखे मर रहे थे। राजा को ताजमहल की ज्यादा चिंता थी, ना कि गरीब लोग जो मर रहे थे भूख से उनकी, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे हुई। जैसे आज शादियों में क्या होता है कि आप बहुत सारा खाना फेंक देते हो, लेकिन वहीं पे कोई भूख के कारण क्या हो जाता है, मर जाता है। तो वही चीज यहाँ पे भी थी। इंटरनेशनल ट्रैवलर्स ने यह ऑब्जर्व किया कि रियलिटी क्या है कि वेल्थ तो थी भैया, नकार नहीं सकते, लेकिन वहाँ पे क्या है कि बहुत ज्यादा पॉवर्टी भी थी। इनइक्वालिटीज वर ग्लेयरिंग, इनइक्वालिटीज क्या थी, घूर रही थी, बहुत बहुत भयानक इनइक्वालिटीज थी। तो इनइक्वालिटीज भी थी। अब इसका एविडेंस कहाँ से मिलता है आपको? इनइक्वालिटी मतलब क्या है, अमीर और गरीब में ऊंच नीच, मतलब गरीबी भी बहुत ज्यादा, अमीरी भी बहुत ज्यादा, ठीक है। तो इनके बीच का जो गैप है ना, डिवाइड, वो भी था। अब आप बोलोगे आपको कैसे पता चलता है, तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं किसके थ्रू एक्सप्लेन करता हूं, evidence from the document of Shahjahan reign.
शाहजहां के टाइम पीरियड का एक हमारे पास डॉक्यूमेंट है, ठीक है, मुझे मिला था कल, नहीं ऐसा नहीं है, मतलब जो आपकी बुक में डिटेल दिया है तो वहां से हमें एविडेंस मिलता है कि कैसे इनइक्वालिटीज बहुत ज्यादा थी। क्या होता है कि शाहजहां के टाइम पीरियड में जैसे आठ हजार, मतलब आठ हजार लगभग लगभग एट थाउजेंड मनसबदार्स थे। अब एट थाउजेंड मनसबदार्स में से क्या था कि 445 मनसबदार्स, मतलब 8000 का कुछ 5.6% है, ठीक है। अब इन 8000 मनसबदार्स में से जो 445 मनसबदार्स थे, ये मतलब इनकी रैंक बहुत ज्यादा थी, इनकी मनसब बहुत ज्यादा थी, ठीक है। अब आप कह सकते हो कि टोटल मनसबदार में से जो 5.6 मनसबदार, समझो इस चीज को, टोटल मनसबदार ये है 100%, ठीक है, तो 100% मनसबदार में से मात्र 445 मतलब 5.6% मनसबदार, अगर परसेंट में निकाले तो, इतने मनसबदार के पास में वेल्थ कितनी थी पता है? इतने मनसबदार के पास में 66.5% वेल्थ थी। मतलब जो सैलरी वगैरह 100% सैलरी होती थी ना, तो ये 100% मनसबदार को जितनी सैलरी दी जाती थी, मान लो ये पूरी सैलरी है, तो इस सैलरी का 66% इतना हिस्सा जो है, इतना पूरा हिस्सा सिर्फ 5.6% मनसबदार ले जाते थे। तो अब इनइक्वालिटीज तो होगी, बोलो हाँ या ना, कि 5.6 मनसबदार परसेंट मनसबदार के पास में, 445 मनसबदार के पास में जो टोटल सैलरीज होती है उसका एक बड़ा चंक, एक बड़ा शेयर 66.5% शेयर क्या है इनके पास चले गया है। तो अब आप मनसबदार में ही इनइक्वालिटी देख लो तो पीजेंट्स और इनके बीच में तो कितनी गरीबी होगी, इन्हें तो कोई सैलरी भी नहीं दे रहा है। तो इस तरह से क्या है, सैलरी जो सैलरी थी वो बहुत अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड थी, या फिर आप कह सकते हो वेल्थ जो थी, पैसा जो था बहुत ज्यादा अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड था। इस कारण से वो ये कह रहे हैं कि प्रॉस्पेरिटी जो थी, उस प्रॉस्पेरिटी के साथ साथ में पॉवर्टी भी बराबर चल रही थी, ठीक है। ये सारा सब कुछ I hope आपको समझ में आया। तो ये आपको Mughal Empire का एक इनसाइडर पर्सपेक्टिव मिला है Seventeenth Century में, शाहजहां के टाइम पीरियड में Mughal Empire कैसा था, ठीक। आगे देखो, अभी हमने पिछले वीडियो में क्योंकि क्या देखा हमने, अकबर के टाइम पीरियड की चीजें देखी, अकबर की पॉलिसीज वगैरह देखी, लेकिन अब उसी के साथ साथ हमें अकबर के बाद की चीजों को भी कंपेयर करते चलना है, और औरंगजेब के बाद में और ये क्या है, गिरते चले जाएगी नीचे, ठीक है। तो दी अब इसमें जैसे Mughal Empire में और आगे चीजें देखते हैं, तो expenses of Mughal emperor and mansabdars. अब नो डाउट मुगल एम्परर्स जो थे, मनसबदार जो थे, उनके पास पैसा आता था खूब सारा। अब उनके पास खूब सारा पैसा आता था तो वो पैसा खर्च भी करते थे। अब जब वो पैसा खर्च करते थे, खर्च कहां करेंगे, तो आज आपके पास पैसा आप कहां खर्च करते हो, आप अपने शौक पूरे करने में करते हो, ठीक है। अब उस समय पे भी उनके शौक हुआ करते थे, तो वो क्या करते थे, मान लो किसी प्रकार के गुड्स को खरीद रहे हैं, किसी प्रकार की बिल्डिंग को बनवा रहे हैं, ये ये इस तरह से पैसा खर्च करते थे वो। तो ये जो एक्सपेंसेस थे ना उनके, ये एक्सपेंसेस ही क्या होते हैं, ये एक्सपेंसेस एक तरह से कंट्री में इकोनॉमिक एक्टिविटीज को चलाते हैं। जैसे आज क्या होता है, आज गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, इन्वेस्ट करती है। गवर्नमेंट कहां इन्वेस्ट करती है, गवर्नमेंट ने बोल दिया है कि हम एक हॉस्पिटल बनाएंगे बहुत बड़ा, एम्स बनाएंगे। तो वो एम्स हॉस्पिटल में क्या होगा, बहुत सारे लोग कंस्ट्रक्शन के लिए जाएंगे, उन्हें जॉब मिल जाएगी, बहुत सारे लोगों को साफ सफाई का जॉब मिल जाएगा, कुछ लोग डॉक्टर की जॉब मिल जाएगी। तो अब एम्स हॉस्पिटल एक गवर्नमेंट अगर खर्च कर रही है पैसा, तो उससे कितने सारे लोगों को जॉब मिल रही है, मानते हो इस चीज को। तो वैसे ये जो एक्सपेंसेस होते थे मुगल एम्परर्स के, मनसबदार्स के, तो उससे आम जनता को फायदा होता था, आम जनता को कुछ ना कुछ ये खर्च करेंगे पैसा कहां जाएगा? आम जनता के बीच में, क्योंकि वो गुड्स एंड सर्विसेज किससे लेंगे? आम जनता से लेंगे, ठीक है। But these expenses had dual impact on the society. ये जो एक्सपेंसेस थे, जो खर्च थे, इनके डुअल इंपैक्ट थे, मतलब दो तरफा इंपैक्ट हुए, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, दोनों समझाता हूं। तो artisans and peasants who supplied goods and produce to emperor and mansabdar were benefited, no doubt. Jin artisans ने, जिन पीजेंट्स ने मनसबदार्स को, मुगल एम्परर्स को क्या किया, गुड्स एंड सर्विसेज, गुड्स और प्रोड्यूस जो थे अपने, वो सप्लाई किए होंगे। फॉर एग्जांपल जैसे बिल्डिंग बनी, बिल्डिंग बनी, किसी आर्टिशन को क्या करते आती थी, नक्काशी करते आती थी, ठीक है। तो ताजमहल में जिसने नक्काशी करी होगी उसे पैसे तो मिले होंगे, तो दे वर बेनिफिटेड। जैसे क्या हो रहा है कि मान लो आ, कपड़े बनवाए किसी आ, किसी एम्परर ने क्या बनवाए, कपड़े बनवाए बहुत अच्छे। अब वो कपड़े बनाने वाला जो वीवर होगा उसे पैसे मिले होंगे। तो इनके खर्चों से हमारे पीजेंट्स और आर्टिशंस को फायदा होता था, लेकिन साथ ही साथ में क्या होता था, आप क्योंकि इनके खर्चे हैं तो इन्हें पैसा भी चाहिए रहेगा खर्च करने के लिए, तो पैसा कहां से आएगा? फिर से सोचो, अब इनकी कोई फैक्ट्री तो चलती नहीं थी, उनके पास पैसा कहां से आएगा? टैक्स के रूप में आएगा। तो वो पैसा वसूलते कैसे थे? But the scale of revenue collection left very little for the for investment in the hands of the peasants and the artisans. तो जो आर्टिशंस एंड पीजेंट्स इनके खर्चों के ऊपर चलते थे, तो ये अपने खर्चे उन्हीं आर्टिशन पीजेंट्स के ऊपर टैक्स लगा के निकाल लेते थे, ठीक है। तो but the scale of revenue collection left, ठीक है, very little for the investment, तो उनके पास कुछ बचता ही नहीं था कि वो पैसा बचा सके पीजेंट्स और आर्टिशंस। तो इसके डुअल साइड है, मतलब एक सिक्के जिसके दो पहलू है। तो एक्सपेंसेस जो थे किसके, या फिर कह सकते हैं मुगल एम्परर और मनसबदार जो खर्च करते थे, उसके दोनों साइड थे, पॉजिटिव नेगेटिव। तो ultimately plus minus plus five minus five is equal to zero, उस तरह की कंडीशन यहां हो जाती थी, ठीक है। तो ये वही चीज बताई गई थी। Poorest among them lived in hardship, जो गरीब थे उनको बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता था, उनके पास कुछ बचता ही नहीं था। While the wealthier peasantry and artis, artisanal groups, the merchants and bankers profited in economic world, in this economic world. तो कहीं ना कहीं जो थोड़े से वेल्दियर पोजीशन में थे, जिनके पास थोड़ी संपत्ति थी, जिनको थोड़ा पैसा बनाते आता था, तो वो फिर भी क्या है, इस सिस्टम में, पूरे सिस्टम में बेनिफिट ले जाते थे, मौके पे चौका मार जाते थे। आगे देखो क्या है, आगे अगली चीज है, Mughal elite became an extremely powerful group. अब देखो मुगल एलाइट कौन है, तो ये Mughal Empire पूरा, ठीक है। Mughal Empire में एम्परर है, मान लो एम्परर में कौन हो गया, शाहजहां हो गया। अब एम्परर ने क्या करे, अपने सूबेदार, ठीक है, अपने मनसबदार, अपने दूसरे कोतवाल हैं, फौजदार हैं, तो ये सब क्या है, मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम का क्या है, पार्ट है। मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम का पार्ट है, मतलब इनके पास क्या है, इनके पास सैलरी आएगी, इनके पास रेवेन्यू आएगा, इनके पास पैसा आएगा। तो ये मुगल एलाइट्स जो थे, they became an extremely powerful group, तो इनके पास पावर आएगी, ठीक है। अब इनके पास पावर आ गई जब, आगे ना समझ में, मुगल एलाइट्स कौन है, जितने भी लोग मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में काम कर रहे हैं। अब जब इनके पास में पावर आएगी तो as the authority of Mughal emperor slowly decline, ठीक है, his servant emerge as powerful centre of power in these regions. समझना, अल्टीमेटली एम्पायर पूरा किसका है? ये अल्टीमेटली जैसे देखें पूरा एम्पायर, पूरा एम्पायर किसका है? मुगल एम्परर का। अब लेकिन मुगल एम्परर कमजोर होगा, मान लो मुगल एम्परर कमजोर हो रहा है, जैसे शाहजहां के बाद में हम देखते हैं बहादुर शाह, बहादुर शाह अगर कमजोर है, वो अच्छे से गवर्न नहीं कर पा रहा है चीजों को, तो बहादुर शाह की कमजोरी का फायदा पता है कौन उठाएगा? ये जो दूसरे मुगल एलाइट्स है, जैसे मैंने बताया जो सूबेदार्स वगैरह हैं, अब इनके पास क्या है, इनके पास मौका आ गया। इन्होंने बोला कि यार हमारा राजा कमजोर होते जा रहा है, हमें इसके अंडर में नहीं रहना है, इसके अंडर में नहीं रहना है, तो वही चीज आगे होगी। देखो तो as the authority of Mughal emperor slowly decline, ठीक है, his servants emerged as powerful centre of power in this regions. तो उस रीजन में उसके जो सर्वेंट हैं वो पावरफुल सेंटर की तरह इमर्ज होके आएंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे देखें हम तो they constituted new dynasties and held command in provinces like Hyderabad and Awadh. तो हैदराबाद और अवध ये क्या है, ये मुगल प्रोविंस हुआ करती थी, Mughal Empire के अलग अलग सूबाज हुआ करते थे। जैसे आप देखोगे ये अवध है, ठीक है, हैदराबाद यहां पे देख लो आप, तो ये जो पार्ट है ये पार्ट क्या है, उनके सूबा हुआ करते थे। लेकिन यहां के जो रूलर हैं, यहां के रूलर मतलब कौन, तो जैसे अवध का आप देखोगे तो अवध में सादत खान, ठीक है, तो सादत खान ने क्या कर लिया, यहां पे अपने आप को स्टैब्लिश कर लिया। उन्होंने एटीन सेंचुरी में आगे आके क्या बोल दिया कि बस आजादी, ठीक है, हमें अब Mughal Empire के अंडर में नहीं रहना है। फिर अगर आप हैदराबाद का देखोगे तो निजामुल मुल्क अशरफ जहां, तो ये लोगों ने क्या किया, ये लोगों ने बोल दिया कि अब हमारा राजा ऊपर कमजोर हो रहा है तो हम इंडिपेंडेंस असर्ट कर ले रहे हैं। तो इस तरह से बाद में यही चीज देखने को मिलेगी, समझ रहे हो ना आप कि क्या होता है, मुगल एलाइट्स पावरफुल हो गए थे क्योंकि उनको सैलरी वगैरह ये सारी चीजें मिल रही थी। फिर उन्होंने उनके पावरफुल होने के साथ साथ में ऐसा है, ये पावरफुल हो रहे हैं, ठीक है, राजा पावरफुल है जब तक कोई दिक्कत नहीं, ये पावरफुल होते जा रहे हैं, लेकिन राजा जब डिक्लाइन हो जाएगा तो अब एक समय ऐसा आएगा कि फिर ये उसके जो सूबेदार वगैरह उसके अंडर में क्यों रहेंगे, वही चीज यहां पे हुई है। तो although they continue to recognise the Mughal emperor in Delhi as their master, अब उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट कर ली, अपने आप को स्टैब्लिश कर लिया, लेकिन फिर भी वो क्या थे, मास्टर की तरह मानते थे कि चलो ठीक है, दिल्ली में जो मुगल एम्परर है वो हमारे मास्टर है। लेकिन ये हकीकत ये थी कि Seventeenth Century के बाद एटीन सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी आते आते क्या होता है कि बहुत पावरफुल हो जाते हैं जो दूसरे अलाइट्स थे। तो बाद में क्या होता है, आप देखोगे ना कि जब ब्रिटिश आएंगे, आप एट्थ क्लास की हिस्ट्री में पढ़ोगे बच्चों ये सारी चीजें, और ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये सब इसी साल भी पढ़ोगे आप लास्ट चैप्टर में। लास्ट चैप्टर ये ध्यान रखना, ये फाउंडेशन है आपकी। लास्ट चैप्टर में इस चैप्टर से जुड़ी हुई बहुत सारी चीजें हैं, लास्ट चैप्टर के अलावा भी बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई है। अब आगे जो भी सब्सिक्वेंट चैप्टर्स पढ़ने वाले हो, Mughal Empire एक फाउंडेशन का काम करेगा, इससे मैं रिलेट करवाऊंगा बार बार, और फिर ऐसे सिर नहीं खुजालना है आपको कि सर कहां से बता रहे हैं, ठीक है। तो आपस में रिलेशन समझना, चैप्टर को सिर्फ उस चैप्टर तक सीमित मत रखो, टॉपिक को उस टॉपिक तक सीमित मत रखो। मैं तो ये कहता हूं कि सोशल को सिर्फ सोशल तक सीमित मत रखो, ठीक है, इंटर रिलेट करो, सोशल मैथ्स में भी जोड़ देना आप, ठीक है। वही सोशल आप ज्योग्राफी में, मतलब हिस्ट्री को ज्योग्राफी में जोड़ दो, हिस्ट्री को आप चाहो तो दूसरे सब्जेक्ट में साइंस में जोड़ दो, हर जगह जोड़ के पढ़ोगे तभी मजा आएगा, ठीक है। तो although they continue to recognise the Mughal emperor in Delhi as their master, By the eighteenth century the provinces of empire had consolidated their independence political independent political identities. तो उन्होंने धीरे धीरे अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल आइडेंटिटीज बना ली, जैसे मैंने आपको बताया हैदराबाद, अवध, बंगाल, मुर्शिद कुली खान, ये सारे लोग अपनी अपनी अलग अलग इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल आइडेंटिटी बना लेंगे, Mughal Empire से अलग हो जाएंगे, though they will respect the Mughal emperor. ठीक है, मुगल एम्परर जो होगा दिल्ली में उसकी रिस्पेक्ट बाकायदा करेंगे, लेकिन वो अपने अलग एक पॉलिटिकल यूनिट ले लेंगे। क्यों? क्योंकि वो पावरफुल हो जाएंगे over the period of time. ठीक है, तो मैंने अब आपको चैप्टर को एक ओपन एंड पे लाके छोड़ दिया है, जहां से हम हिस्ट्री को और आगे बढ़ा सकते हैं, और बढ़ाएंगे कब? आगे आने वाले वीडियोस में। तो थ्योरी पार्ट पे हमारा चैप्टर यहां पे पूरी तरह से कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed this chapter. ठीक है, बहुत सारी नई चीजें आपको सीखने को मिली होगी और इसी के साथ हमारा चैप्टर हुआ कंप्लीट। ठीक है, तो जो भी सारा सब कुछ सीखा है इसको और पढ़ना और जानना इसके बारे में, कॉम्पिटिटिव की जो तैयारी कर रहे हैं, एक बार फिर रिपीट करता हूं, इंपॉर्टेंट चैप्टर था, आपको इसको रिलेट करना होगा, इस मतलब अलग अलग कंसेप्ट से जोड़ना होगा। इस चैप्टर को जितनी अच्छी तरह से रिलेट करोगे, जितना जोड़ोगे उतना मजा आएगा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनना तय है, बच्चे से नहीं चैप्टर से। ठीक है, ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा इस चैप्टर में। I hope you enjoyed it once again. एक और इंपॉर्टेंट चीज सुनते जाओ, क्या कि Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स बिल्कुल इसी तरह से जैसा आपने इस वीडियो में पढ़ा, सारा सब कुछ सिस्टमैटिक वे में अरेंज फॉर्मेट में Available है, जिसे आप क्या कर सकते हैं, निश्चिंत होके सारे वीडियो लेक्चर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट घर बैठ के देख सकते हैं और अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी Magnet Brains के बारे में बताना है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं एनसीईआरटी सोल्यूशन के साथ। थ्योरी पार्ट पे चैप्टर कंप्लीट हो गया है, एनसीईआरटी सोल्यूशन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.